ऑलराइट गाइस, तो हम लोग गाइस पिछले वीडियो में हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया था अपना साइन अप। मतलब बंदा आ रहा था और डिटेल्स को डाल करके कंप्लीटली साइन अप कर पा रहा था, लेकिन वहाँ पे हम लोगों ने एरर्स को नहीं हैंडल किया था। मतलब जब अगर गलत इन्फॉर्मेशन डाल रहा है यूज़र, तो हम लोगों ने backend की पूरी एरर्स को प्रॉपरली हैंडल किया है, प्रॉपर मैसेज हम लोग भेज रहे थे अपने backend के थ्रू, बट हम लोगों ने फ्रंट एंड पे उसको नहीं हैंडल किया। इस वीडियो में हम लोग यही चीज़ कमाल के तरीके से करने वाले हैं कि हम लोग जो backend के एरर्स आ रहे हैं या backend से जो हम लोग एरर भेज रहे हैं, थ्रो कर रहे हैं अपने क्लाइंट एंड पे, उसको हम लोग कैसे हैंडल करेंगे एंड प्रॉपर मैसेजेस कैसे हम दिखाएंगे हर एक फील्ड पे। एरर है तो एरर साथ ही साथ में हम लोग रेड आइकन या रेड कलर उस फील्ड पे कैसे दिखाएंगे, ये सारी चीज़ें हम लोग इस कमाल की वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपने अभी तक इस प्लेलिस्ट को नहीं एक्सेस किया तो आप जा करके ज़रूर से एक्सेस कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही कमाल की ये प्लेलिस्ट है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग यहाँ पे सबसे पहले डेमोन्स्ट्रेशन देख रहे देख लेते हैं कि क्या एक्चुअली हम लोगों ने नहीं किया है। हमारा ये Signup form है और इसमें हमने अभी कुछ एंटर नहीं किया और मैं रजिस्टर पे क्लिक कर रहा हूँ। सब कुछ मेरा सेटअप है, रन हो रहा है backend का सर्वर भी। और अगर मैं इंस्पेक्ट पे जाऊँ तो कंसोल पे हमें एरर दिख रहा है। मैं फिर से करूँगा, ये देखिए एक सिंगल एरर मुझे देखने को मिल रहा है और ये एरर बेसिकली हम लोगों ने प्रिंट किया है कंसोल डॉट लॉग, जो कैच ब्लॉक से आ रहा है, ठीक है। मतलब जब रिक्वेस्ट भेज रहे हैं उसके कैच, वो उसका कैच ब्लॉक चल रहा है और वहां से एरर प्रिंट हो रहा है। उसके रिस्पॉन्स में अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे हमें एक डेटा का ऑब्जेक्ट मिल रहा है और इस डेटा का ऑब्जेक्ट के अंदर हम लोगों ने वो सारी डिटेल रखी है। जैसे अबाउट में आ रहा है must not be empty, name में आ रहा है user must be four, must be of four characters and password में आ रहा है मस्ट not be empty. तो इस तरह से हम लोग ने वैलिडेशन अपने सर्वर साइड पे कर रखा है, लेकिन क्लाइंट साइड पे हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देखने को मिल रही, ना कोई एरर मैसेज देखने को मिल रहा है। तो इसी चीज़ को हम लोग क्लाइंट साइड की तरफ हम लोग हैंडल करने वाले हैं। कैसे करते हैं भाई, देखो बहुत आसान होने वाला है। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम आपको react स्ट्रैप की साइड दिखाते हैं और ये हमने फॉर्म सेक्शन ओपन कर रखा है। तो अगर आपको फॉर्म सेक्शन डायरेक्टली सर्च करना तो आप react स्ट्रैप, क्योंकि हम लोग react स्ट्रैप यूज़ कर रहे हैं, तो ये बेसिकली फॉर्म सेक्शन ओपन है। यहाँ पे अगर नीचे आएंगे तो आप देखो इस तरह से हमें मैसेजेस हम लोग अपने फीड्स पे दिखा सकते हैं। अगर वैलिड है तो उस पर ग्रीन कलर का दिखा सकते हैं, चारों तरफ पहले ग्रीन की शेडो है, then border भी है एंड एक स्वीट मैसेज भी है। इसी तरह इनवैलिड है तो इनवैलिड में अगर हमारा फील्ड इनवैलिड हो जाता है उस केस में हम रेड कलर की शेडो और बॉर्डर दिखा सकते हैं, साथ ही साथ में एक मैसेज भी दे सकते हैं। तो अगर हमारा मतलब फील्ड इनवैलिड है, सर्वर हमें उसे इनवैलिड भेज रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यही काम करने वाले हैं। हम लोग एग्जैक्टली ये रेड कलर के चारों तरफ से बाउंड्री बना देंगे एंड साथ ही साथ में हम लोग यहाँ पे एक हरा हरा लाल लाल कपड़ा भी दिखा देंगे, मतलब लाल लाल कुछ मैसेज भी दे देंगे। और एक्चुअली हम वही मैसेज देंगे जो सर्वर से आ रहा है, बट आप कोई भी मैसेज दे सकते हो, ठीक है। चलो इसका सिंपल सा मैसेज को दिखाने के लिए, अच्छा अच्छा ये रेड कलर का शेडो बनाने के लिए आपको इनवैलिड प्रॉपर्टी यूज करनी होती है, ठीक है। इनवैलिड को आप ट्रू कर दो। कोई फील्ड है, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाली फील्ड है, ये वाली फील्ड है, तो इस पर हम इनवैलिड ट्रू कर देंगे तो रेड कलर की फील्ड बन जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ। और मैसेज को दिखाने के लिए हमें फॉर्म फीडबैक यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। सो हम लोग आते हैं अपने कोड पे एंड ये हमारा कोड है सिंपल, और हम ओपन कर लेंगे अपना sign up component component component.
एंड जो एरर मैसेज आ रहा है, हमारा जो साइन अप हैंडल करने वाला फंक्शन ये वाला है, सबमिट द फॉर्म. एंड यहाँ से हमें सब फॉर्म को सबमिट कर रहे हैं तो ये साइन अप सर्विस कॉल हो रही है। एंड then then जो फंक्शन है वो कॉल होगा तब जब सक्सेस होगा। एंड कैच तब, कैच वाला कॉल बैक तब कॉल होगा जब एरर आएगी। तो एक्चुअली यहाँ से हम लोग एरर को प्रिंट कर रहे थे अपने कंसोल लॉग पे, ठीक है। और हमने एरर को अब यहाँ पे हमें हैंडल करना है, handle errors in proper way, ठीक है। सो यहाँ पे क्या करेंगे, जो एरर का ऑब्जेक्ट हम लोग कंसोल पे प्रिंट कर रहे थे उस एरर का ऑब्जेक्ट, उस एरर के ऑब्जेक्ट को हम लोग सिंपली अपने एरर्स वाले वेरिएबल के एरर्स, एरर वाले वेरिएबल्स के एरर वाले प्रॉपर्टी में डाल देंगे। तो जब भी उस ऑब्जेक्ट को एक्सेस करना होगा तो हम लोग एरर डॉट एरर्स को यूज़ करके उसको एक्सेस कर सकते हैं। एक बार कहिए तो मैं दिखा दूँ आपको, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले यही काम करते हैं, हम लोग सबमिट वाले यहाँ पे आ जाते हैं एंड यहाँ पे जैसे एरर आएगी तो हम क्या करेंगे, सेट एरर नाम का मेथड या फंक्शन कॉल करेंगे और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट देंगे उसमें दो प्रॉपर्टी, एक एरर्स और एक इज एरर. तो हम क्या करेंगे, एरर्स वाले प्रॉपर्टी में हम अपना एरर डाल देंगे, जो एक्सियोस एरर का ऑब्जेक्ट था उसको डाल देंगे, कॉमा लगा के हम लोग इज एरर को ट्रू कर देंगे। दैट मीन्स फाइनली हमारा एरर है और जब तक इस एरर की वैल्यू ट्रू रहती तब तक हम लोग डेटा को सबमिट नहीं कराने देंगे अपने सर्वर पे, ये चीज़ याद रखेंगे, ठीक है। चलो भाई ये चीज़ परफेक्ट है, ये चीज़ हो गई। अब हमारा ये चीज़ हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग डेटा सबमिट, देखिए यहाँ पे हम लोग जैसे फॉर्म सबमिट हो रहा है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग इफ लगा के चेक कर लेंगे, किसको हम लोग चेक कर लेंगे कि एरर्स के अंदर जो इज एरर वाली फील्ड है वो ऐसा तो नहीं ट्रू है। अगर इसकी वैल्यू ट्रू होगी तो हम यहाँ पे रिटर्न कर देंगे फंक्शन को। दैट मीन्स हम यहाँ पे नीचे की चीज़ें नहीं एग्जीक्यूट होने देंगे फंक्शन के। इसका मतलब अभी एरर एग्जिस्ट कर रहा है और हम यहीं से वापस कर देंगे एग्जीक्यूशन को, कंट्रोल फ्लो को। और यहाँ पे एक मैसेज भी आप दे सकते हो, toast dot toast dot error message दे दो और यहाँ पे दे दो फॉर्म डेटा इज इनवैलिड. अभी फॉर्म डेटा इनवैलिड है, ठीक है। करेक्ट वन लिख देते हैं, correct first, correct all details and then submit, submit, ठीक है, फुल स्टॉप। तो ये मैंने एक सिंपल सा एरर दे दिया। इसका मतलब अगर एरर एग्जिस्ट कर रहा है, अगर इस वाले इस एरर की वैल्यू ट्रू है तो हमारा फॉर्म सबमिट नहीं हो सकता, ये वाली इफ कंडीशन में फंस के, और मैसेज आएगा और हमारा यहाँ से कंट्रोल फ्लो रिटर्न हो जाएगा, या कंट्रोल का फ्लो है वो यहीं पे बंद हो जाएगा। नेक्स्ट, अगर इसकी वैल्यू फॉल्स होती है दैट मीन्स एरर एग्जिस्ट नहीं कर रहा है और हम लोग यहाँ पे जाएंगे, सर्वर को कॉल करेंगे एंड अगर सक्सेस होता है तब तो भाई बिल्कुल हम सक्सेस मैसेज दे देंगे यहाँ पे, यूजर इज रजिस्टर्ड सक्सेसफुली।
रजिस्टर्ड सक्सेसफुली एंड uh, चाहो तो आप आईडी भी दिखा सकते हो, अदरवाइज आईडी दिखाने की ज़रूरत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। बट अगर आप दिखाना चाहो तो user ID and user ID को कॉन्कैटिनेट कर दो, जो आपका डेटा आएगा that means response dot, ये ऑब्जेक्ट एक्चुअली यूज़र का आ रहा है तो आप आईडी लिख दे मतलब दे सकते हो। आईडी दे दोगे तो हमारा आईडी यहाँ पे लॉक हो जाएगा। एक बार मैं प्रॉपर्टी चेक कर लूँ, I think हमारे यूज़र डीटीओ में, हम्म, यहाँ पे देख लीजिए, एक बार यूज़र डीटीओ को मैं ओपन कर रहा हूँ, ये रहा, एंड आईडी हम लोगों ने यूज़ किया, that means exactly ID आ रहा होगा। तो हमने यहाँ पे सक्सेस के समय यूज़र की आईडी भी मैंने यहाँ पे दिखा दी, जो यूज़र एग्जिस्ट, जो यूज़र हमारा रजिस्टर हो रहा है। एंड then हमने सारा फॉर्म ब्लैंक कर दिया। इन केस अगर एरर आती है सर्वर से कोई, चाहे वो एरर हमारी नॉर्मल वाली हो, चाहे कोई भी एरर आती है, तो उस केस में जो भी एरर आएगी हम लोग सिंपली क्या करेंगे, ये देखिए हम लोग सिंपली सेट एरर को अपने एरर के एरर्स वाले ऑब्जेक्ट में डाल देंगे। तो ये वाला जो ऑब्जेक्ट आ रहा है वो एरर के एरर्स वाले ऑब्जेक्ट में चला गया और इस एरर की प्रॉपर्टी ट्रू हो जाएगी। अब on the behalf of this property या this variable error, ये दोनों वेरिएबल के आ, को यूज करके हम लोग नॉर्मल फॉर्म पे पूरा एरर की सारी चीज़ें करेंगे, ठीक है। सो अब हमारा जो एग्जैक्टली मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने कंसोल ओपन कर लो भाई, एंड uh, हमारा जो जैसे मैंने सबमिट किया तो ये जो एरर का ऑब्जेक्ट है, ये पूरा पूरा ऑब्जेक्ट हमारे उस एरर वाले वेरिएबल के पास चला गया, जो जो कि हम लोगों ने वेरिएबल बनाया था यूज स्टेट करके। तो अब हम लोग उसको मॉडिफिकेशन वगैरह सारी चीज़ें कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं। कैसे देखिए, अच्छा एक चीज़ और मैं बता दूं, जब हमें मैसेज एक्सेस करना होगा, जैसे हमें एरर नेम वाला एरर मैसेज एक्सेस करना है, तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है डॉट आएंगे, फिर रेस्पॉन्स जाएंगे एंड रेस्पॉन्स में डेटा जाएंगे, डेटा पे फिर हम लोग नेम ईमेल पासवर्ड एक्सेस करेंगे। तो एक बार मैं बता दूं आपको एग्जैक्टली, मैं ओपन करता हूं, हाँ, तो एक्सेस कैसे करेंगे एक बार हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। कैसे, how to how to access error message, ठीक है, कैसे एक्सेस करेंगे। सबसे पहले आपका एरर का ऑब्जेक्ट, then uh, हमारा response, then data, and then अगर नेम एक्सेस करना है तो नेम वाला मैसेज, ईमेल एक्सेस करना है तो ईमेल वाला मैसेज, एंड अगर हमें पासवर्ड वाला करना है तो पासवर्ड वाली फील्ड वाला मैसेज, जो भी हमें रेस्पॉन्स मिल रहा है। और अगर हमें एरर्स, अगर हमें यूज स्टेट वाला, जैसे हमने सेट कर दिया अपना जो एरर आ रहा है उसको अपने एरर वाले वेरिएबल में, तो अब हमें एक्सेस करना है तो हम पहले एरर वाली प्रॉपर्टी यूज करेंगे, वेरिएबल यूज करेंगे। ये वाला वेरिएबल मैं आपको दिखा दूँ एक बार, ठीक है, ये वाला वेरिएबल, इस वाले वेरिएबल की बात कर रहा हूँ, ये वाला, ठीक है। तो एरर, फिर जो ऑब्जेक्ट मिलेगा वो एरर्स के अंदर मिलेगा, तो हम लोग एरर लिखेंगे, then errors लिखेंगे, तब हमारा ऑब्जेक्ट मिलेगा, एरर वाला ऑब्जेक्ट। तो एग्जैक्टली अगर मैं सही थोड़ा करूँ इसको एरर ऑब्जेक्ट बोल देता हूँ, ठीक है, एरर ऑब्जेक्ट। तो एरर का जो ऑब्जेक्ट है वो रखा है हमारे एरर्स वाली प्रॉपर्टी में, एंड then लगाएंगे, then हमें मिलेगा एरर ऑब्जेक्ट, एंड then हम लोग रेस्पॉन्स डेटा एंड नेम तो नेम, और अगर ईमेल तो ईमेल, इतना हमें एक्सेस करना पड़ेगा, कोई इशू नहीं, हम एक्सेस कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग नेम के लिए ही कर रहे हैं तो हम यहाँ नेम ही यूज़ करेंगे, ठीक है। अब देखिए आ जाते हैं, एरर ऑब्जेक्ट तो ऑलरेडी हम एरर एरर का ऑब्जेक्ट तो ऑलरेडी हम इसमें डाल चुके हैं, तो ये लिखने की जरूरत भी नहीं, ठीक है। इतना लिख दोगे आपका काम हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी एरर का जो ऑब्जेक्ट है वो हमारा इस वाले एरर्स वाली प्रॉपर्टी में ऑलरेडी जा चुका है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, अब हम लोग यहाँ पे आते हैं। सबसे पहले हम लोग फील्ड पे अपने नेम वाली फील्ड पे, ठीक है, ये हमारी नेम वाली फील्ड रही, ये फॉर्म है एंड ये हमारी नेम वाली फील्ड है। मैंने कमेंट लगा के लिख दिया। अब कमेंट लगा के लिखने का फ़ायदा यही है भाई लोग कि ये जो है आसानी से मुझे समझ में आ गया कि ये हमारी नेम वाली फील्ड है, ठीक है। तो कमेंट आप ज़रूर से लगाइए। चलो ये वाली फील्ड है, यहाँ पे हमें अगर हमें रेड कलर का सिंबल दिखाना है तो हम यहाँ पे इज़ इनवैलिड यूज़ कर सकते हैं, इनवैलिड या सॉरी इनवैलिड, एंड अगर हम इसकी वैल्यू ट्रू कर दें तो अपने आप से रेड कलर चारों तरफ आ जाएगा, रेड बॉर्डर भी आ जाएगा। देखिए इनवैलिड को मैंने ट्रू कर दिया, देखिए, ठीक है, ये देखिए रेड कलर अपने आप से आ गया। तो अब ये रेड कलर हमें बाय डिफॉल्ट ट्रू नहीं रखना है। ये रेड कलर कब ट्रू करना है, जब हमारी ये वाली फील्ड इनवैलिड हो। इसका मतलब रिस्पॉन्स में एरर वाला मैसेज आया हो ई, नेम के लिए, नेम के लिए। तो हम यहाँ पे सिंपली लिखेंगे, देखिए हम यहाँ पे हम कहेंगे अगर हमारे एरर्स वाला जो वेरिएबल है उसके अंदर जो एरर्स वाली प्रॉपर्टी है, मतलब एरर वाला ऑब्जेक्ट हमने एक्सेस कर लिया, डॉट जो इसके अंदर रिस्पॉन्स है एंड उसके अंदर जो डेटा है उसके अंदर जो हमें नेम मैसेज है, अगर ये नेम मैसेज हमें मिल गया उस केस में हम यहाँ पे ट्रू कर देंगे, अदरवाइज हम लोग कर देंगे फॉल्स, ठीक है। समझ में आ गया होगा। मतलब अगर इसकी वैल्यू मिल गई तो ऑब्वियसली प्रॉपर्टी ट्रू आएगी, और अगर ये ट्रू आएगी तो हम ट्रू रिटर्न कर देंगे, that means ये इनवैलिड हो जाएगा अगर हमारा मैसेज आ चुका है, और बाई चांस अगर मैसेज नहीं आया तो ये हमारी वैल्यू फॉल्स हो जाएगी। तो हम लोग अभी एरर आएगी, देखिए, ठीक है, एरर आएगी आई थिंक, हाँ एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ, हाँ एग्जैक्टली एरर आई, और ये एरर कह रहा है कि आ, ये देखिए cannot read the property of undefined data at sign up. तो ओके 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 ओके, तो हम लोग अनडिफाइंड प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे हैं एग्जैक्टली यहाँ पे। एरर्स के पास बहुत बार क्या होगा कि रिस्पॉन्स में डेटा नहीं होगा या रिस्पॉन्स में नेम नहीं होगा, कंफर्म नहीं है, तो यहाँ पे नल सेफ हम लोग यूज़ कर रहे हैं। हम अपने कोड को पूरा ब्रेक डाउन नहीं करेंगे कि भैया अगर नहीं एग्जिस्ट कर रहा है किसी, चाहे रिस्पॉन्स में अनडिफाइंड आ जाए चाहे डेटा में अनडिफाइंड आ जाए, तो अगर हम उस पर डॉट नेम लगा के कॉल करेंगे तो अनडिफाइंड जैसे या अनडिफाइंड पे कोई वैल्यू कॉल होगी जो वेरिएबल नहीं डिफाइंड है या जिसके अंदर अनडिफाइंड वैल्यू है, तो वो पूरे कोड को ब्रेक कर देगा। तो ब्रेक से बचने के लिए हम लोग नल सेफ ऑपरेटर यूज़ करेंगे। That means हम कहेंगे एरर्स के अंदर अगर बाई चांस एरर्स के अंदर कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो कोई वेरिएबल है तो हम डायरेक्टली यहाँ नल सेफ ऐसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। नल सेफ का मतलब होता है कि ये कोड को ब्रेक नहीं करेगा, अगर अनडिफाइंड होगा इसका आंसर तो अनडिफाइंड मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरह अगर रिस्पॉन्स के अंदर डेटा है तब तो डेटा वाला एक्सेस हो जाएगा, और डेटा नहीं है तो उस केस में अनडिफाइंड आ जाएगा, ठीक है। तो ये होता है नल सेफ। अगर डेटा पे नेम होगा तब तो एक्सेस हो जाएगा, उसकी वैल्यू मिल जाएगी, और नहीं होगा तो अनडिफाइंड है, रिजल्ट अनडिफाइंड आ जाएगा, ठीक है। ओके, I think सही है। हम लोग यहाँ ट्राई करते हैं, एक बार रिफ्रेश कर लूँगा, हाँ परफेक्ट है, अभी सही है। अब हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ही मैं सिंपली रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ and I think perfect perfect, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे यहाँ पे देखो तो हमारे पास रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स के अंदर डेटा, डेटा के अंदर हमारे पास नेम में user name must be minimum of four characters आ रहा है, परफेक्ट है, ठीक है। तो चार कैरेक्टर्स का होना ही होना चाहिए, तो चार कैरेक्टर्स ऑब्वियसली बात है नहीं है तो ये इसमें कोई वैल्यू आई होगी, और अगर इसमें इसको वैल्यू मिली तो उसने ट्रू रिटर्न कर दिया, ट्रू रिटर्न किया तो इनवैलिड की वैल्यू ट्रू हो गई और यहाँ पे रेड कलर का दिख रहा है। अब हम इसके मैसेज भी दिखा सकते हैं, ये मैसेज जो इसमें मैसेज आ रहा है उसको मैसेज को दिखाने के लिए हम लोग आ जाएंगे फॉर्म ग्रुप के जस्ट अंदर और यहाँ यूज़ करेंगे फॉर्म फीडबैक, तो आप इंपोर्ट कर लीजिए, ठीक है। एंड इसके अंदर हम सिंपली और इसको प्रिंट कर देंगे एंड I think बस, ठीक है। एंड अब देखो वो मैसेज जो हमें मिल रहा था कहाँ पे मिल रहा था, जो मैसेज हमें मिल रहा था यहाँ पे ये वाला, ये वाला वो मैसेज हमें यहाँ मिल गया। अगर मैं रिफ्रेश करूँगा तो बाय डिफॉल्ट ये मैसेज नहीं मिलेगा क्योंकि अब इसमें कोई वैल्यू है नहीं अभी, ठीक है। और ये ऑब्वियसली बात है ये अभी डिफाइंड भी नहीं है, तो अगर आप देखोगे तो इसमें मैसेज नहीं मिलेगा क्योंकि स्टार्टिंग में इसमें कोई वैल्यू थोड़ी डिफाइंड है, इसमें तो ब्लैंक ऑब्जेक्ट डिफाइंड है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं इस पर सबमिट करूँ, हिट करके एंटर करता हूँ तो आप देखो ये रेड कलर का हो गया और यहाँ पे जो मैसेज आ रहा था वो यहाँ पे मैसेज मिल गया। सो ये प्रॉपर एरर हैंडलिंग हम लोग ने कर लिया। और अगर आप यहाँ पे कोई वेरिएबल डाल दोगे, जैसे डी यू मैंने डाल दिया, रजिस्टर किया तो फॉर्म डेटा is invalid है, ठीक है। अभी फॉर्म डेटा इनवैलिड है, कोई इशू नहीं, ठीक है। और यहाँ पे भी हमें मैसेज मिल रहा है, बट अगर हम इसको करेक्ट डाल देते हैं, ठीक है, एंड सिंपल रजिस्टर पे क्लिक करते हैं। सो ओके, सो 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 एक चीज़ यहाँ पे I think मैंने वैल्यूज डाल दी हैं, ठीक है। सो हम लोग क्या करते हैं, एक बार मैं फिर से सबमिट करता हूँ एंड एंड एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। एंड थोड़ी देर के लिए हम लोग क्या करते हैं यार, <laughs> सही तो है, सही तो है, परफेक्ट है, परफेक्ट है, परफेक्ट है, परफेक्ट है, परफेक्ट है, ठीक है। सो I think हमारा, हमारा ये मैसेज गड़बड़ कर रहा है कुछ, ठीक है। हाँ, हम लोग क्या करते हैं यार, हम लोगों ने जब फॉर्म को सबमिट किया है, फॉर्म को सबमिट किया है यहाँ से, ठीक है, थोड़ा सा इधर चल लेते हैं, फॉर्म को सबमिट किया यहाँ से, तो ये थोड़ी देर के लिए हम लोग ये if condition हटा देते हैं, if condition हटा देते हैं हम लोग, ठीक है। अदरवाइज क्या हो रहा है, if condition ये ट्रू हो जा रही है और if condition true हो जा रही है तो नीचे जाने ही नहीं दे रहा है, दोबारा से <laughs> सर्वर को सेंड करने के लिए डेटा नीचे जाने नहीं दे रहा है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, देख ली, यहाँ इसको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी थोड़े के लिए हम लोग इसको कमेंट आउट कर देते हैं, जिससे नीचे जाए तो नीचे जाए तो हमारा सर्वर को डेटा को सेंड करने के लिए क्लाइंट साइड अभी वैलिडेशन तो हो नहीं रहा, तो इसको हम लोग अभी क्या कर रखेंगे, इसको हम लोग फॉल्स ही कर देंगे भाई, ठीक है। नेक्स्ट परफेक्ट है। अब हम लोग देखेंगे एक बार फिर से कि हमारा प्रॉपर काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो user name must be minimum of four characters, ठीक है, गुड नाइस। एंड अगर मैं यहाँ पे चार कैरेक्टर्स डाल देता हूँ, Durgesh चार से ज़्यादा डाल देता हूँ, हाँ परफेक्ट है, सही है। इनवैलिड की प्रॉपर्टी इस बार क्या हो गई, इनवैलिड की प्रॉपर्टी फॉल्स हो गई, तो यहाँ पे वो मैसेज गायब हो गया, तो I think सही है। अगर हम ठीक है, सर्वर को कॉल हो रहा है। अगर हम यहाँ ब्लैंक डाल देते हैं या हम लोग दो कैरेक्टर सिर्फ डालते हैं तो आपका प्रॉपर मैसेज मिल रहा है। तो आपको ध्यान रखना है, अभी ये स्टार्टिंग में इज ये वाला वैलिडेशन यहाँ नहीं लगा रखा है, नहीं लगाना है, इसलिए नहीं लगाना है क्योंकि आ, समझ जाइए भाई कि मान लो एक बार इनवैलिड हो गया मैसेज, अब जब तक इस एरर की वैल्यू ट्रू नहीं होगी तब तक आप इस चीज़ को आ, वो नहीं कर सकते कि भाई मतलब नीचे जाने दें। ऑब्वियस बात यहीं आके हमारा कंट्रोल रुक जा रहा है, तो इसको कैसे हैंडल करना वो चीज़ तो बात की बात है, हम लोग इसको हैंडल करेंगे। इसी तरह हम लोग हम लोग क्या कर देते हैं, एग्जैक्टली सेम तरीके से हम लोग यही इनवैलिड वाली प्रॉपर्टी कॉपी कर लेते हैं और यही इनवैलिड वाली प्रॉपर्टी हम ईमेल पे भी यूज़ कर लेंगे। बस यहाँ पे नेम की जगह हम लोग ईमेल कर देंगे। अगर ईमेल का वैलिडेशन सर्वर साइड से सर्वर साइड से हम लोगों ने हैंडल कर रखा है तो एग्जैक्टली क्लाइंट साइड पे भी सेम हैंडल हो जाएगा। एंड हम लोग feedback form feedback form form feedback भी जो टैग है वो हम लगा देंगे यहाँ। एंड हम लोग सिंपल क्या करेंगे, एग्जैक्टली नेम की जगह हम लोग ईमेल कर देंगे, तो जो मैसेज हमें ईमेल वाला आएगा वो ईमेल यहाँ पे हमें प्रॉपर दिख जाएगा, ठीक है। एंड नीचे आ जाएंगे, यही चीज़ हम लोग पासवर्ड के लिए भी ट्राई करेंगे, ठीक है। सो हम लोग क्या करते हैं यार, इनवैलिड वाली प्रॉपर्टी ले आते हैं पासवर्ड के लिए भी, ठीक है। आप बहुत आराम से करिएगा, ठीक है, ऐसा ना हो कि भाई कन्फ्यूजन में कुछ गड़बड़ हो जाए। और यहाँ पे हम एग्जैक्टली कर देंगे अपना पासवर्ड, ठीक है। एंड जब हम प्रिंट करेंगे, ये वाली चीज़ कॉपी कर लीजिए, एंड जब हम प्रिंट करेंगे फीडबैक फॉर्म फीडबैक वाला टैग यूज़ करेंगे और इस केस में हम लोग ईमेल की जगह हम यूज़ कर लेंगे पासवर्ड, ठीक है, परफेक्ट है। एंड इसी तरह हम लोग अबाउट के लिए भी यूज़ करेंगे, ठीक है। सो अबाउट में भी इनवैलिड प्रॉपर्टी लग जाएगी हमारी, इनवैलिड एंड इनवैलिड में भी हम लोग यहाँ पे इनवैलिड में एग्जैक्टली बस हम यहाँ कर देंगे अबाउट, ठीक है। और हम लोग फीडबैक फॉर्म यहाँ पे आ जाएंगे एंड फॉर्म ग्रुप में सिंपली हम लोग पासवर्ड की जगह कर देंगे अबाउट। तो तरीका सेम है, सिंपली चीज़ें मैंने क्या कर दी, रिपीट कर दी है। एंड आप देखोगे एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड अगेन मैं रजिस्टर करता हूँ, आप देखोगे जहाँ जहाँ हम लोग को वैलिडेशन सर्वर साइड से मिली वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। आप देखो must not be empty and password must be of three characters and maximum of ten characters. अगर मैं यहाँ कुछ डाल देता हूँ, एंटर करता हूँ, आप देखो यहाँ पे हमारा बदल चुका है message, user name must be minimum of four characters and यहाँ भी हम कुछ डाल देते हैं, ठीक है। तो password must be of minimum three characters and maximum of ten characters. तो अब हमारा जो यूज़र नेम है और सारी वैलिडेशन हमारी परफेक्टली चल रही है। एंड ब्राउजर हमारा अबाउट uh, हमारा यहाँ पे must not be empty, blank नहीं होना चाहिए। बस एक बार हम लोग क्या करते हैं, मैसेजेस हम यहाँ भी चेक कर लेते हैं कि वही मैसेजेस हमें मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं, कि कहीं दूसरे मैसेजेस मिल रहे हैं, दूसरे मैसेजेस प्रिंट हो रहे हैं। तो जो सर्वर से मैसेज आ रहे हैं, भले ही वो गलत मैसेज आ रहे हैं, बट सर्वर से जो मैसेज आ रहे हैं वही मैसेज हम यहाँ पे हम लोग उसी को यहाँ पे दिखा रहे हैं। जो सर्वर से ही मैसेज आ रहे हैं वही मैसेज अबाउट में मस्ट not be empty आ रहा है, यूजर नेम ठीक है, पासवर्ड के लिए भी ठीक है। तो जो मैसेज हमारे सर्वर से आ रहा है वही मैसेज हम लोगों ने यहाँ पे प्रॉपरली दिखा दिया विद बॉर्डर रेड वेड सारी चीज़ें, ठीक है। सो I think ठीक है। सो अभी हम लोग इसमें जैसे मान लो हम इसमें कुछ डाल देते हैं, दुर्गेश मैंने डाल दिया, तो आप देखो ये वाला हमारा मैसेज गायब हो गया। अब हमारा पासवर्ड पे मैसेज है, तो अगर मैं बहुत ज़्यादा डाल देता हूँ, ठीक है, तो परफेक्टली अभी भी वैलिडेशन लगा हुआ है। हाँ, लेकिन अगर मैं यहाँ पे कुछ करेक्टर डाल दूँ तीन से ज़्यादा और दस से कम, तो आप देखोगे इसका भी गायब हो चुका है। बट अभी अबाउट में कुछ ना कुछ डालना है, जैसे अबाउट में कुछ डाल दोगे तो हमारा साइन अप कंप्लीट हो जाएगा, सब कुछ सही हो जाएगा। अब बात करते हैं यार कैसे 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 हम लोग, अच्छा ये आपने आप, आपने फील्ड्स पे कैसे एरर मैसेजेस को हैंडल करना है, चीज़ तो आपने दिखा दिया। एंड बाकी इसको करने के बहुत सारे अलग अलग तरीके हो सकते हैं। ये हमारा बहुत सिंपल सा तरीका था क्योंकि मैसेजेस सारे चीज़ें हम लोगों ने कर रखा है अपने backend से, सब चीज़ें वैलिडेशन वगैरह हम लोगों ने अपने backend से कर रखा है। तो प्रॉपर वैलिडेशन, ईमेल का I think validation नहीं लगाया है। अगर आपको ईमेल का वैलिडेशन भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता दो, ईमेल का वैलिडेशन भी प्रॉपर हम लोग कर लेंगे, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट, अब हम लोग इस वाले मैसेज को कैसे प्रॉपरली हैंडल करते हैं, इस इस एरर को प्रॉपरली कैसे हैंडल करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे इसको अनकमेंट कर देता हूँ तो प्रॉब्लम क्या होगी, ध्यान से देखिएगा। अब मैंने जैसे मैंने एंटर किया, जैसे मैंने रजिस्टर पर क्लिक किया, तो हुआ क्या यहाँ पे, हुआ ये कि यहाँ पे इस एरर वाली प्रॉपर्टी अपनी ट्रू हो गई है। और जैसे ही इस एरर वाली प्रॉपर्टी अपनी ट्रू हो गई तो अब ये नीचे में जी नीचे हमारा कंट्रोल जाने ही नहीं देगी। मतलब जब भी अब दोबारा से हम सबमिट करेंगे तो ये देखिए form data is invalid, correct all details and then submit. इसका मतलब यहीं पे मैसेज आया और यहीं से चीज़ें रिटर्न हो गई। दोबारा से कैसे चेक करेगा भाई सर्वर को कॉल करके? तो हम लोग क्या करते हैं यार, हम लोग रिटर्न करने से पहले मैसेज दिया मैंने, रिटर्न करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, हम लोग, हम लोग इस एरर, I think हम लोग सेट एरर कॉल करके सिंपल हमें सारा डेटा एरर वाला ही चाहिए एंड हम इस एरर प्रॉपर्टी को क्या कर देते हैं, फॉल्स कर देते हैं। बस एक हैंडल, ये इसको हैंडल करने का एक टेक्निक हो सकता है, ठीक है। तो हमने बाय डिफॉल्ट जब दोबारा, जब एक बार एरर ये मैसेज दिख जाएगा तो अब इसके बाद यूजर ने कुछ सही वही किया होगा, दोबारा से जब इसको हैंडल करेगा तो मैसेज दिखने के बाद हमने इसकी फॉल्स कर दिया था, इसका मतलब वो कंट्रोल नीचे जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, ठीक है। मैंने यहाँ पे रिफ्रेश किया एंड मैंने एंटर किया, सर्वर को कॉल गई, वहां से सारे वैलिडेशंस आए, एरर्स वाली फील्ड में हमारा एक्सियोस का एरर आ चुका है, इस एरर वाली प्रॉपर्टी ट्रू हो चुकी है, समझिएगा। अब जैसे मैं सबमिट किया, मैसेज मुझे मिलेगा form data is invalid, correct all the details and then submit. इसका मतलब कुछ डिटेल अभी हमारा गड़बड़ है, और लेकिन मैसेज दिखाने के जस्ट बाद हमने क्या किया, हमने उस इस एरर वाली प्रॉपर्टी को ट्रू कर दिया है। इसका मतलब अब हम सबमिट अगर रजिस्टर पे क्लिक करते हैं तो हमारा ये वाली कंडीशन हमारी हो जाएगी फॉल्स, ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ इस एरर को क्या सेट कर दिया है, इस एरर को हम लोगों ने फॉल्स सेट किया है। वो फिर से जाएगा और सारी चीज़ों को चेक करेगा सर्वर को कॉल करके, और अगर कुछ एरर होगी तो फिर से वो डाल देगा। तो जब भी देखो, अब मान लो मैंने यहाँ पे Durgesh डाल दिया, अब दोबारा जब हम लोग कॉल करेंगे रजिस्टर तो सर्वर को गया कॉल, अब सर्वर को गया कॉल, इसका सिंपल सा मतलब है सर्वर को कॉल गया, इसका मतलब है कि इस वाली कंडीशन वाली प्रॉपर्टी को हम लोगों ने फॉल्स कर दिया था। लेकिन अब हम, क्योंकि एरर अभी भी एग्जिस्ट कर रही है, तो अब एरर एग्जिस्ट कर रही है तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा, इस केस में हम लोग इस एरर वाली प्रॉपर्टी को हम लोगों ने कर दिया है ट्रू। लेकिन जब मैं यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक किया हम लोगों ने, तो रजिस्टर पे जब क्लिक किया तो मैसेज आएगा और फिर इस एरर वाली प्रॉपर्टी को हम लोगों ने कर दिया फॉल्स। इसका मतलब जब सेकंड टाइम आप रजिस्टर करोगे तो मैसेज, तो सर्वर को फिर से कॉल जाएगी। तो ये ऑल्टरनेटली ये ट्रू फॉल्स होता रहेगा। अगर कोई एरर आएगी तो उसकी वैल्यू ट्रू हो जाएगी, दोबारा बंदा जब सबमिट करेगा तो हम लोग मैसेज दिखाने के बाद इस एरर को फिर से फॉल्स कर देंगे, जिससे कि दोबारा फिर से सर्वर को कॉल कर सके। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सो एक बार वो रजिस्टर पे क्लिक करके डेटा को भेज सकता है, अगर कोई एरर आई तो एरर एग्जिस्ट करेगी। एंड एक बार हम लोग इसको प्रॉपरली, एक हम लोग प्रॉपरली क्या करते हैं, एक रजिस्टर करके देखते हैं, Ankit Kumar Tiwari, Ankit at the rate Gmail dot com, password and my name is Ankit, I am working for people, people, ठीक है। एंड अभी हमने सारी इन्फॉर्मेशन सही से डाल दी, रजिस्टर पे क्लिक करूंगा, अभी भी ओके, अभी भी अभी भी अभी भी अभी भी, अच्छा ये इसलिए एरर आ रहा है क्योंकि ऑलरेडी हम एग्जिस्ट कर रही थी चीज़ें, ठीक है। अब सबमिट करूंगा तो ये चला जाएगा। हाँ, तो हमारा user is registered successfully and user ID is twenty, तो परफेक्टली चल रहा है। बट यार, बट यार, बट यार इस दिक्कत ये हो रही है, एक, एक पॉइंट और इसमें मिस हो रहा है, एक दिक्कत हो रही है, दिक्कत ये हो रही है कि मान लो उसने सारी डिटेल सही कर दी, सारी डिटेल सही कर दी, एक बार एरर आई और हम लोगों ने इस एरर की प्रॉपर्टी ट्रू कर रखी है और मैसेज और उसने सारी डिटेल दिखा दी है सर्वर को, हम, सारी डिटेल्स हम लोगों ने प्रिंट किया और इस एरर की प्रॉपर्टी ट्रू कर दिया, दोबारा से मैसेज, दोबारा से मतलब उसने सब कुछ सही कर दिया और फिर जब क्लिक करेगा तो सही करने के बाद भी, क्योंकि इस एरर की प्रॉपर्टी तो ट्रू है, लेकिन फिर से मैसेज उसको दिखेगा इवन सब कुछ सही करने के बाद भी। तो बस एक स्टेप के लिए चीज़ें गलत हो रही, तो मुझे नहीं लगता कि क्लाइंट, अगर आप सर्वर साइड वैलिडेशन कर रहे हो तो ये वाली चीज़ आपको लगानी चाहिए भी, ठीक है। ये वाली प्रॉपर्टी अभी इसलिए नहीं लगानी चाहिए क्योंकि ये प्रॉपर्टी is error वाली प्रॉपर्टी तो क्लाइंट साइड के लिए तो फायदेमंद होगी, बट जब आप सर्वर साइड वैलिडेशन यहाँ पे सिर्फ शो कर रहे हो डेटा वैलिडेशन, तो आप क्लाइंट साइड कर नहीं रहे हो, डेटा तो सारा सर्वर एंड से ही वैलिडेट हो रहा है। तो अब ऐसी बात है, आपको यहीं पे आप चीज़ें रहने दो, ठीक है, यहीं पे आप चीज़ें रहने दो, सर्वर अपने आप से ही चीज़ें देख लेगा वो, ठीक है। सर्वर ये मैसेजेस तो कहाँ से आ रही है, सारे मैसेजेस तो आ रहे हैं आपके, आ, सारे मैसेजेस तो आपके सर्वर, सर्वर से ही आ रहे हैं, तो आपको क्लाइंट साइड पे भेजना है, कब कब नहीं भेजना है, ये चीज़ आप अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, ठीक है भाई, या फिर इसको ऑन चेंज पे लगाओ, ठीक है, ऐसा भी कर सकते हो आप, ऑन चेंज पे लगाओ। तो इसको हैंडल करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। अब आपको कैसे करना है वो सब चीज़ आप अपने हिसाब से देखना पड़ेगा भाई, ठीक है। सो I hope समझ पा रहे हो कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो एक बार मैं फिर से ट्राई कर लेता हूँ, ठीक है।
ठीक है, हाँ परफेक्ट है, कोई इशू नहीं। सो आई थिंक हम लोगों ने सर्वर साइड वैलिडेशन के सारे मैसेजेस प्रॉपरली यहाँ पे दिखा दिए हैं, ठीक है। ईमेल वैलिडेशन रह गया है जो कि हम लोगों ने सर्वर साइड पे आई थिंक नहीं किया था, एक बार हम लोग देख लेते हैं क्योंकि हम लोग को backend का भी कोड पता है। सो ईमेल में हम लोगों ने रखा है क्या, ईमेल लगा तो रखा है हम लोगों ने, ईमेल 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 लगा तो रखा है हम लोगों ने, बट मैसेज वापस आ नहीं रहा है क्यों, ठीक है। ईमेल एनोटेशन हम लोगों ने लगा रखा है यूजर डीटीओ में, आप देखो यूजर डीटीओ में हम लोगों ने ईमेल वैलिडेशन लगा रखा है। सो लेट्स ट्राई, ब्लैंक के लिए नहीं लगा रखा है, तो अगर आपको ब्लैंक लगाना है तो आप यहाँ पे लगा सकते हो at the rate not empty एक लगा दो, नॉट एम्प्टी, एंड ईमेल तो लगा ही रखा है। तो एक बार हम लोग अपने एप्लीकेशन को रीस्टार्ट कर लेते हैं तो हमारा ईमेल वैलिडेशन भी स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे पैटर्न वगैरह लगाना चाह रहे हो तो कमेंट सेक्शन बताओगे, बहुत आसान होता है, हम लोग पैटर्न लगाना भी सीख लेंगे। सो आई देखिए एग्जैक्टली, ठीक है। सो हमारे पास देखो must not be, must not be empty, तो खाली नहीं हो सकता। ये मैसेज हमारा यहीं से आ रहा है आई थिंक। <laughs> ओके, सो हाँ हमारा ये मैसेज यहीं से आ रहा है। मैसेज हम लोग यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं आई थिंक। हाँ मैसेज हम लोग यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। सो हम लोग यहाँ ईमेल इज़ रिक्वायर्ड, ठीक है। सो अगर ये वाला एनोटेशन चलेगा तो हमारा ईमेल इज़ रिक्वायर्ड आ जाएगा। एक बार हमने रीस्टार्ट कर दिया अपने सर्वर को, तो इस इसके साथ आप खेल सकते हो। सर्वर साइड वैलिडेशन है बेसिकली, हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं। अब देखो ईमेल इज़ रिक्वायर्ड, ठीक है, ईमेल इज़ रिक्वायर्ड आ गया। तो ब्लैंक होगा तो ईमेल इज़ रिक्वायर्ड, अगर आप यहाँ डालोगे तो ये तो क्लाइंट साइड ही रोक लेगा इसको, ठीक है। बट फिर भी हम at the rate let's include at the rate and G G, तो बेसिक बेसिक चीज़ें हम लोगों ने लगा रखी है अपनी, ठीक है। backend पे भी इतना कोई हार्ड फास्ट वैलिडेशन नहीं लगा रखा है, वो सब चीज़ हम लोगों ने अपने backend की सीरीज़ में सब चीज़ सीख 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 रखी है। अगर आपने सीरीज एक्सेस नहीं की तो आप जाके ज़रूर से एक्सेस सीरीज़ को एक्सेस करिए। और हम लोगों ने प्रॉपर हर चीज़ बना लिया है, बंदा कोई आएगा इनवैलिड चीज़ें नहीं डाल पाएगा, प्रॉपर यहाँ पे सारे मैसेजेस दिखेंगे, हर चीज़ दिखेगी। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या कह रहा हूँ ना। वो नाम गलत डाल पाएगा, हमारे अकॉर्डिंग नाम डालेगा, हमारे अकॉर्डिंग ईमेल डालेगा और हमारे अकॉर्डिंग पासवर्ड डालेगा। वो सब चीज़ हैंडल हो रही है सर्वर पे, एंड क्लाइंट पे हम लोग सिर्फ उस यूजर से डेटा ले रहे हैं, सर्वर को भेज दे रहे हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए मॉडल के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ, फ्रंट एंड की backend की सीरीज आपने नहीं एक्सेस की तो आप जाके जरूर एक्सेस करिए, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ही मजेदार होने वाली है। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय बाय।